यार ये तो मतलब ये तो बहुत बड़ी टेंशन वाली बात है। अगर आपने धनी से लोन लिया है तो ये ज़रूर सुनो। मतलब यार यहाँ पे लोक अदालत में बुलाया गया, लोक अदालत में नहीं गए और कानूनी कार्रवाई कर दी। यहाँ पे NOTICE आया है, यहाँ पे मैं आपको पढ़ के बता दूँ कि बारह मार्च को लोक अदालत के समक्ष आपको बुलाया गया, लेकिन आप उपस्थिति होने में विफल है। इस अच्छी तरह से कानूनी कार्रवाई करेंगे, इसके जिम्मेदार आप होंगे। यार मतलब लोक अदालत में बुलाया और नहीं गए, यार ये तो बहुत दिक्कत वाली बात हो गई। अगर आपने लोन लिया है धनी से तो आपको लोक अदालत में बुलाया जाएगा और अगर आप नहीं जाओगे तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो एक काम करो, ये वीडियो देख लो, मैंने यहाँ पे हर चीज़ क्लियर कर दी है। जो ये NOTICE आया है इसमें क्या करना है क्या नहीं करना है, एक बार ये देख लो, तभी आप समझ पाओगे, वरना बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है आपके साथ। तो ये NOTICE का क्या मतलब है, तो इसके लिए वीडियो प्रॉपर देखो, लंबा हो गया, टेंशन वाली बात नहीं है, समय बहुत भरपूर है, लेकिन वीडियो पूरा देखो, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे हम हमेशा से बोलते आए हैं dhani fraud है, धनी ने ये गलत कर दिया, धनी ने वो गलत कर दिया, आपने क्रेडिट कार्ड लिया है तो मत लीजिए, ऐसा हो गया वैसा हो गया। तो यहाँ पे हमारे सब्सक्राइबर ने वही क्रेडिट कार्ड ले रखा था, कुछ लोन भी ले रखा था, ठीक है। लेकिन क्या हुआ कि वो समय से उसका पे नहीं कर पाए, तो उनके घर पे एक NOTICE आया, उनको लोक अदालत में बुलाया गया, लेकिन उन्होंने एक गलती ये कर दी जो आपको या किसी को भी नहीं करनी चाहिए। उन्होंने उस NOTICE का जवाब भी नहीं दिया और लोक अदालत में भी नहीं गए। अब ऐसे में जो है ये बहुत बड़ी उनकी गलती थी, मतलब उनको जाना चाहिए था। अब जब वो नहीं गए तो ऐसे में उनके साथ क्या हुआ, क्या करना चाहिए अब जब नहीं गए हैं, अब क्या हुआ, क्योंकि ये तो कोर्ट की अवमानना हो गई है ना। तो ऐसे में यहाँ पे उनके दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा है कि अब क्या होगा, कहीं पुलिस हमारे घर पे ना आ जाए, क्योंकि हम जो है लोक अदालत में नहीं गए, कंपनी ने वहाँ पे बुलाया था, वो लोग नहीं गए। तो कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि अगर कंपनी ने आपको लोक अदालत बुलाया और आप नहीं जा पाए हैं तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि ये रजिस्टर्ड कंपनी है, तो कोई ऐसा तो ऐसा तो नहीं है कि सच में इन्होंने कोई लीगल एक्शन ले लिया हो या ले लें। तो बहुत सारे सवाल आपके दिमाग में आ रहे होंगे। तो ये वीडियो लास्ट तक देखना, ध्यान से देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये लीगल कंपनी है, रजिस्टर्ड होने का पूरा फ़ायदा उठा रही है, जबकि ये है पूरी फ्रॉड फ्रॉड वाला काम कर रही है इंडिया बुल्स की धनी। तो हम आपको सब कुछ बताएंगे, इतना काम कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, ताकि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। और साथ ही साथ मेरे दूसरे चैनल बजाते रहो पुंगी को भी सब्सक्राइब कर दें, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
तो दोस्तों यहाँ पे आपको पता ही है कि धनी इतनी बड़ी फ्रॉड है। यहाँ पे धनी के कर्मचारी खुद ही उसके जो है उसको मतलब गाली गलौज कर रहे हैं। धनी मतलब अपने कर्मचारियों का नहीं हुआ तो आपका क्या होगा। अनाप शनाप चार्जेस लगा रहा है, सब्सक्रिप्शन चार्जेस लगा रहा है, कभी दो सौ रुपये कभी छः सौ रुपये मांग रहा है। अगर आप पे भी कर दे तो तब भी वो क्लोज नहीं कर रहा है उस चीज़ को। यार लोग परेशान हैं। तो यहाँ पे हमारे सब्सक्राइबर ने कुछ लोन लिया था और कुछ क्रेडिट कार्ड वगैरह चल रहा था। तो यहाँ पे हमारे सब्सक्राइबर के पास जो है एक मतलब NOTICE आया था कि आपको फला फला तारीख में लोक अदालत में जाना है, वहाँ पे हम आपसे बैठ के बात करेंगे, जो भी आपने हमारा लोन लिया उसके उसके बारे में बैठ के हम डिस्कस करेंगे। लेकिन इन्होंने ध्यान नहीं दिया, ये भूल गए या इग्नोर कर दिया, जो भी था, मतलब कुल मिला के ये लोक अदालत में नहीं गए। अब ऐसे में क्या होगा मैं आपको बता दूं, ठीक है ना, जो धनी ने लोक अदालत के लिए बुलाया था, ऐसे में अब वो बंदा जो भाई हमारा जो सब्सक्राइबर है वो नहीं पहुंचे, ऐसे में क्या होगा। जब वो नहीं पहुंचे तो उनके पास एक मैसेज आया, आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ स्क्रीनशॉट। ये जो है दिया हुआ है, 12 मार्च को लोक अदालत लगी थी, 12 मार्च को ही नहीं गए, तो उसके यहाँ पे जो मैसेज भेजा है, ये आप देखिए ऊपर लिखा हुआ है इंडियन बुल धनी का ही है, स्क्रीनशॉट भेजा है हमें। प्रिय ग्राहक, आप 12 मार्च को आयोजित न्यायालय लोक अदालत के समक्ष lok adalat civil court behind Bankipur post office Saligram Singh path Patna pin number में उपस्थित होने में विफल रहे, मतलब नहीं आए। इससे पहले हम आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू कर रहे हैं। आपको अपनी बकाया राशि को सौहार्दपूर्ण ढंग से निपटाने का एक अवसर दिया जाता है। भुगतान निपटारे के लिए मैनेजर उसका नंबर संपर्क करें या इस नंबर पर मिस्ड कॉल दें। समझ गए। यहाँ पे 12 तारीख को यानी 12 मार्च को होली से 6 दिन पहले उनको पटना में लोक अदालत लगी थी। पूरा कोर्ट का यहाँ पे एड्रेस भी दिया हुआ है, सिविल कोर्ट बिहाइंड बाकी बनकीपुर करके दिया हुआ है। वहाँ पे बुलाया गया था, ये नहीं गए, भूल गया जो भी था या जानबूझ के नहीं गए। तो अब यहाँ पे मेन क्वेश्चन ये होता है कि ये लोग अदालत में नहीं गए, अब क्या होगा, इनके साथ क्या होगा, क्योंकि ये चीज़ आपके साथ भी हो सकती है, तो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे लोक अदालत में ये नहीं गए, कुछ भी नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि ये कोई केस नहीं है। लोक अदालत का मतलब क्या होता है, वहाँ पे छोटे मोटे मुकदमे मतलब बाहरी निपटाए जाते हैं, तो इसीलिए लोक लोक अदालत रखी गई जहाँ पे लोग आएँ और आपस में बैठ के उनकी जो भी छोटी मोटी समस्या है उसको आपस में बैठ के सुलझाएं। सामने एक जो भी जज साहब होंगे उनके सामने बैठ के आप जो है आप जो है आपस में डिस्कस करें और उसका उस जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन निकालें। तो यही था जो इन्होंने लोन लिया था, तो कंपनी ने इनको लोक अदालत में बुलाया।
ठीक है ना। लोक अदालत में बुलाया, ये नहीं गए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भैया, हमारी मर्जी नहीं है, हम आपसे बैठ के बात नहीं करना चाहते। तो इसमें ऐसा नहीं है कि कोर्ट आपके ऊपर कोई अवमानना मतलब कोई चार्जेस लगा देगा, कोई आपके ऊपर दूसरा केस हो जाएगा, आपको पुलिस पकड़ लेगी, जेल हो जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, अगर इन्होंने सिविल में केस किया होता और आप तारीख पे नहीं आते, एक बार नहीं गए, दो बार नहीं गए, तब ऐसे में जो है कोर्ट जो है अवमानना समझता, तो आपको कोर्ट अपने हिसाब से जो भी जुर्माना है कुछ भी जो भी उन्हें लगता समझ में आता वो दे सकता था। तो यहाँ पे लोक अदालत का मतलब होता है कि जो कंपनी है और मतलब जिसने लोन दिया है, देनदार और लेनदार लेने वाला, दोनों को बुलाया जाता है। कोर्ट बुलाती है कि आप दोनों आओ, बैठ के आपस में अपना जो भी है उसको जो भी प्रॉब्लम है उसको सुलटा लो, अपनी भाषा में सुलटा लो, मतलब मतलब प्रॉब्लम ख़त्म करो यार, आपस में बैठ के सुलझा लो, कहाँ केस करते फिरोगे। तो इसलिए बुलाया जाता है, इसलिए लोक अदालत को रखा गया है कि छोटी मोटी समस्याओं को जो भी है आपस में आकर सुलझा लो। ये पूरी लोक अदालत का ये एक प्रोसेस होता है जो मैंने आपको समझाया। तो धनी वालों ने इनको बुलाया होगा कि भैया बारह तारीख को आओ, बैठ के बात करते हैं कि भैया आप लोन क्यों नहीं दे रहे हो, अगर आप देना चाहते हो क्या देना, मतलब कितना देना चाहते हो। होता है कि वहाँ पे बैठ के सेटलमेंट हो जाता। अगर आपका दस हज़ार का लोन है तो होता है कि तीन या चार हज़ार में सेटलमेंट हो जाता, आपको नहीं देना पड़ता। ये गए ही नहीं, तो अब नहीं गए तो उसका मतलब कंपनी को ये लगा होगा कि हाँ चलो भैया वो वो नहीं चाहते हैं कि हम कोई जो है आपस में बैठ के बात करें, वो मतलब ऐसा नहीं चाहते, उनको ये लगा होगा। हाँ, अब कंपनी इनके ऊपर सिविल में केस कर दे वो चीज़ अलग है। भाई देखो, है तो रजिस्टर्ड कंपनी, कर काम फर्जी रही है, ये बात अच्छे से जानता हूँ, लेकिन रजिस्टर्ड होने के बाद भी ये जो इसका प्रोसेस है, जो अधिकार है, वो तो उसे मिले हुए हैं ना। रजिस्टर्ड जो है, प्रॉब्लम तो यही है, समझो आप। काम फ्रॉड वाला कर रही है, मुझे अच्छे से पता है, जो कानूनी तरीके से काम होते हैं मैं वो बता रहा हूँ। इसके बाद अभी इसके बाद जब तक ये कानूनी तरीके से रजिस्टर्ड है तब तक इसके अधिकार हैं जो ये काम कर सकती है, चीज़ को समझो। तो यहाँ पे कुल मिलाकर कहने का मतलब ये है, जो अगर ये लोक अदालत में नहीं गए या आपके पास आता है आप नहीं जाते हो तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि कोर्ट की अवमानना हो गई, आपको दिक्कत हो जाएगी या कोई नया NOTICE आ जाएगा, आप गिरफ्तार हो जाओगे, वारंट कट जाएंगे, ऐसा हो जाए, कुछ भी नहीं होगा। वो बनाया गया है भैया आपकी मर्जी है, हम दोनों बैठ के इसमें जो है सहमति करना चाहते हैं। अगर एक एक राजी नहीं है सामने वाला, कोई बात नहीं, मत आए। सिविल कोर्ट में अगर केस चल रहा है उसमें नहीं आता तो प्रॉब्लम होती है। अब यहाँ पे तो मैंने आपको पूरा प्रोसीजर समझा दिया, लेकिन यहाँ पे नीचे आप स्क्रीनशॉट में देख पा रहे होंगे दिया है कि मैनेजर को कॉल करने, भुगतान या निपटारे के लिए या इस पे मिस कॉल दें, एक भी नंबर नहीं लगता है। मुझे ये शिकायतें मिली हैं कि सर अगर लग गया तो लग गया, नहीं तो कभी भी नंबर नहीं लगता है। ये सब ऐसी फ्रॉडगिरी करते हैं, हमको परेशान करके रख दिया। तो मैंने उनको पूरा समझा दिया कि लोक अदालत आपकी थी, आप नहीं जा पाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर केस कर दिया होता ना सिविल में, सिविल में अगर केस चल रहा होता आपका, जो आपने लोन लिया है या जो भी क्रेडिट कार्ड लिया है, अगर आप पे नहीं करते तो लोक अदालत में आप नहीं जाओगे कोई दिक्कत नहीं, अगर तारीखें पड़ रही हैं उसमें नहीं आ रहे तो प्रॉब्लम है। भाई देखो वो कोर्ट है, कोर्ट में तो आपको जाना पड़ेगा, कोर्ट की अवमानना हो सकती है, कोर्ट होता है आपको कुछ टाइम के लिए जेल ही भेज दे या आपके ऊपर जुर्माना लगा दे, वो कोर्ट करेगा, वो कोर्ट के ऊपर डिसाइड होता है। लेकिन लोक अदालत में ऐसा कुछ भी नहीं है, अगर आप नहीं गए तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। और एक चीज़ और मैं आपको दिखा दूं, जो हमें स्क्रीनशॉट भेजा है, अब मैं आपको दिखा दूं ये पूरा स्क्रीनशॉट। अब, अब आप ये पूरा स्क्रीनशॉट देखिए, यहाँ पे दिया हुआ हाय सर, सर धनी वाले मुझे एक NOTICE भेजा है सर, एसएमएस प्लीज़ सर क्या करूं, अशोक नर्वत वकील के नेम से। अब यहाँ पे ये चीज़ और क्लियर हो जाती है कि ये जो मैंने आपको पूरा बताया, हो सकता है कि ये पूरा झूठ हो, क्योंकि इन्होंने बोला कि अशोक नर्वत के नाम से आया है। और भैया अशोक नर्वत के ऊपर मैंने एक प्रॉपर वीडियो बना दिया है, आप चाहो तो मैं आपको आई बटन पे लिंक दे दूंगा, आप मेरे वीडियो में आके चेक कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, कुछ इस तरह का थंबनेल है, आप चेक कर सकते हो अशोक नर्वत का। आप पूरा देख लो, धनी के अशोक नर्वत को लेके मैंने पूरा प्रॉपर वीडियो बना दिया, आप समझ जाओगे। फिर भी मैं आपको बता दूं, अशोक नर्वत करके जो भी मैसेज है वो टोटल फ्रॉड है। हो सकता है कि इन्होंने अपने सर्वर से तो भेजा है, इंडिया बुल्स लिख के आ रहा है मैसेज में, धनी लिख के आ रहा है, लेकिन जो ये मैसेज भेजा है इसका कोई वजूद ही ना हो। जो इन्होंने बोला है कि हमने 12 तारीख को लोक अदालत में बुलाया था, ऐसा किया था, हो सकता है कि टोटल बकवास हो, टोटल फर्जी हो। ये आपको बुलाने का तरीका हो ताकि आप डर के मारे आओ, वहाँ पे आओ, कोर्ट में फिर आपसे ये मिलें, ये होता है इनका तरीका हो। क्योंकि अशोक नर्वत नाम का कोई वकील है ही नहीं, कोई पैदा ही नहीं हुआ है अशोक नर्वत नाम का वकील। चीज़ को ध्यान रखें, अशोक नर्वत कोई भी वकील नहीं है। अगर ये अशोक नर्वत ने भेजा है तो ये टोटल फ्रॉड मैसेज है, फर्जी मैसेज है, सिर्फ आपको डराया जा रहा है, धमका जा रहा है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो मैंने आपको दोनों चीज़ें बता दी। अगर लोक अदालत में अगर उन्होंने सच में बुलाया होता, अगर आप नहीं गए तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर इन्होंने ये फर्जी मैसेज भेजा है, मान लीजिए अशोक नर्वत का नाम ले रहा है, अगर ये फर्जी मैसेज है अशोक नर्वत जी ने ही भेजा है, जो कि फर्जी वकील है जिनका कोई अता पता ही नहीं है, तो भी कोई टेंशन वाली बात नहीं। मतलब आपको किसी भी तरीके से टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपको कोई भी फिक्र नहीं लेनी है, नहीं करना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये इनका जितना भी काम चल रहा है सब फर्जी है। बहुत लोगों को लूट रहे हैं, परेशान कर रहे हैं। धनी कंपनी लगभग बंद हो चुकी है, किसी को भी अभी कोई लोन वगैरह कुछ भी नहीं दे रही है, अपना क्रेडिट कार्ड वगैरह कुछ नहीं दे रही है। मतलब कोई मुझे, मतलब कई लोगों ने ये भी बोला है कि सर इन्होंने काफ़ी सारे ऑप्शन खत्म भी कर दिए हैं, मतलब जो इनकी धनी की ऐप है उसमें। मैंने तो चेक नहीं किया, लेकिन लोगों ने बोला है, बाकी तो मैं चेक करके बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे अगर धनी कुछ भी फ्रॉड कर रहा है, आप इसकी दवा की शिकायत करो, ट्वीट करो, आरबीआई में करो और कंज्यूमर फार्म में करो, लेकिन इसकी शिकायत करो, इसको छोड़ो मत। फर्जी मैसेज भेज रही है। और ये जो NOTICE भेजा है ना, मतलब जो ये स्क्रीनशॉट मैंने दिखाया, जो ये मैसेज किया है मोबाइल पे, जो मैंने आपको पूरा बताया, मुझे मैं मैं सही बता रहा हूँ 95 परसेंट ये अशोक नरवत ने ही भेजा है और ये फर्जी है। देखो उन्होंने जो हमारे सब्सक्राइबर है उन्होंने हमको मैसेज करके बोला, लेकिन मेरे पास ऐसा कोई सबूत नहीं है, लेकिन जिससे मैं ये कह सकूं कि भैया कि हाँ ये अशोक नरवत ने भेजा है तो ये सही है कि गलत है। मैंने दोनों कंडीशनें बता दी। अगर कोई भी आपको लोक अदालत बुलाता है और अगर नहीं जा पाते हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, और अगर ये अशोक नरवत ने भेजा है तो समझ लो फर्जी है, तो लोक अदालत का कोई चक्कर ही नहीं है, बस आपको डराने के लिए धमकाने के लिए मैसेज किया है। हो सकता है कि आपको इस तरीके से बुलाएं और आपसे जो भी है आपसे अपना मुलाकात करें, मतलब कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना। तो कुल मिला के ये फ्रॉड मैसेज भी हो सकता है, अगर रियल है तब भी डरने की जरूरत नहीं है, अगर फेक है तब भी डरने की जरूरत नहीं है। मैंने दोनों कंडीशनें बता दी हैं, समझ के चलना, क्योंकि बहुत से लोग आके कमेंट करेंगे यार कभी तुम कुछ कहते हो कभी कुछ कहते हो, मतलब उनको समझ में नहीं आता है, तो वो ये कहते हैं कि यार तुम ही गलत हो। यार बहुत बड़ी प्रॉब्लम है यहाँ पे। मैंने क्या कहा है उस चीज़ को समझो। अगर ये मैसेज अशोक नरवत वकील ने भेजा है तो लोक अदालत का कोई मतलब नहीं है। मैं फिर बता रहा हूँ, अगर ये मैसेज कंपनी ने सच में भेजा है कि हाँ बारह तारीख को आपको बुलाया था, आप नहीं आ पाए हो, हम आपको कानूनी कार्रवाई करेंगे, या तो हमसे बात कर लो, हमारी कंपनी से बात कर लो, नहीं तो हम केस करेंगे। तो भैया ये ऐसा कुछ भी नहीं करने वाले, मैं आपको यकीनन बता रहा हूँ कि धनी वाले ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे, आप टेंशन मत लीजिए। और भी NOTICE भेज रहे हैं और भी वकीलों के नाम से, तो जिन भाइयों के पास धनी के तरफ से और न, और वकीलों के नाम से जो NOTICE आ रहा है वो मुझे आप भेजो, मैं उस पर अलग वीडियो बनाऊंगा, उसको चेक करके बताऊंगा कि हाँ वो NOTICE रियल है या फेक है। ऐसे मैं कुछ नहीं कहूँगा, क्योंकि मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि बहुत से लोगों ने सवाल किए कि सर ये NOTICE आ रहा है धनी की तरफ से, वो NOTICE आ रहा है, तो वो मैं देख के ही बता पाऊँगा। ये मैंने आपको प्रूफ दिखाया, इन्होंने मुझे प्रूफ भेजा तो मैंने हमें क्लियर कर दिया कि इसका कोई वजूद नहीं है, इससे बिल्कुल भी आपको नहीं डरना है। लोक अदालत में इतनी कोई बड़ी बात नहीं होती है, अगर आप नहीं गए तो कोई भी आपके ऊपर कोई भी सज़ा डाल देगा, जुर्माना डाल देगा, कुछ भी नहीं होने वाला है। आपकी मर्जी है जाओ या मत ही जाओ, लेकिन तारीख पे नहीं जाओगे। अगर कोई मुकदमा चल रहा है, कोई केस चल रहा है, चाहे सिविल में हो या क्रिमिनल में हो, कुछ भी हो, तो आपके ऊपर दिक्कत आ सकती है, तो आपके वारंट कर सकते हैं कि ये भाई क्यों नहीं आ रहे हैं, ऐसी प्रॉब्लम क्या है। एक बार, दो बार, तीन बार देखे, कोर्ट चार बार देखेगा, लेकिन एक, एक सीमा होती है, एक टाइम होता है, उस, अगर उसके बाद भी आप नहीं जाते हो तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों यहाँ पे मुझे यही बताना था, अशोक नरवत वकील कोई भी नहीं है, लोक अदालत में नहीं जाओगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वीडियो में आपको हर एक बात समझ में आ गई होगी, अगर आपको आ गई है तो आप लाइक कर दो, कमेंट करके जरूर बताओ धनी ऐप आपके साथ क्या कर रही है, क्या क्या आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, मुझे बताओ और लाइव इंटरव्यू दो और उसको एक्सपोज करो। मैं यही चाहता हूं। और कोई भी फ्रॉड ऐप हो उसका भी नाम बताओ, मैं उसको भी एक्सपोज करूंगा अपने यूट्यूब चैनल पे। बस लाइव आओ यार, लाइव आके इंटरव्यू दो, तभी मजा आएगा, तभी इनको उखाड़ पाएंगे। मैंने एक बात देखी, जब से मैंने लाइव इंटरव्यू लेना शुरू किया था, ठीक है, अभी मैंने थोड़े दिन के लिए बंद कर दिया है, तब से काफ़ी सारे केसेस कम हो गए हैं, ठीक है ना। लेकिन अब केसेस फिर से बढ़ रहे हैं, तो मैं चाहता हूँ कि फिर से ये स्टार्ट हो। लेकिन अगर आप दोगे तो, अगर आप शर्माओगे नहीं, चेहरा ब्लर कर देना कि मम्मी बुरा मान जाएंगे, किस तरह बुरा मान जाएंगे, हमारी बेइज्जती होगी, भैया ऐसा है ना, तो कोई टेंशन नहीं है, आप घर बैठो, मैं आपसे बिल्कुल नहीं कहूँगा। जो लोग चाहते हैं इनसे लड़ना, तो यार इतना तो कर ही सकते हैं ना। अगर आपसे मैं ये कहूँ कि हमें धरना देना है, हड़ताल करनी है, ऐसा करना है, तो आप उसके लिए तैयार हो, इतनी दूर से मेरे पास आ जाओगे। अगर मैं आपसे कह रहा हूँ घर बैठे इतना ही काम कर लो, लाइव इंटरव्यू दे दो, तो कम से कम इतना तो कर सकते हो ना। तो इंटरव्यू जरूर दो, आपके मुद्दे को उठाऊंगा ताकि लोग जाने, लोग पहचाने कि हाँ लोगों के साथ क्या गलत हो रहा है। ऐसी भी, ऐसा भी स्कैम चल रहा है, ऐसी भी फ्रॉड लोन ऐप्स हैं जो रजिस्टर्ड होने के बाद भी लोगों को परेशान कर रही हैं। और अगर आप किसी भी फर्जी लोन ऐप से परेशान हो, चाहे रजिस्टर्ड हो या फर्जी हो, कैसी भी चल रही हो, आप उसकी साइबर क्राइम में कंप्लेंट जरूर कराएं, ये बहुत ज़रूरी है, ताकि आप अपनी कॉन्टेक्ट उसको समझाने में मतलब कोई दिक्कत ना आए, आसानी से समझा सकें। आरबीआई में भी करो, कंज्यूमर फार्म में भी करो अगर रजिस्टर्ड है तो, ठीक है ना। तो दोस्तों अगर आप मुझसे बात करना चाहते हो, बहुत से लोगों की दिक्कत रहती है कि मुझसे बात करनी है, बात करनी है, मेल का जवाब या नहीं दे पाता हूँ, कमेंट का नहीं दे पाता हूँ मैं, तो आप मुझसे इस तरह से कॉल मी फॉर ऐप के द्वारा डायरेक्ट मुझसे बात कर सकते हैं। तो प्लीज़ आप ज़रूर बात करें अगर आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी दिक्कत है तो, ठीक है। तो दोस्तों अब बस हमेशा की तरह मैं चलूँगा, लेकिन जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि मेरी किसी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। और साथ ही साथ मेरे दूसरे चैनल बजाते रहो पुंगी को भी सब्सक्राइब कर दें, जिसका लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में, किसी नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, सत्यमेव जयते।